रोहित शर्मा को लेकर हार्दिक पांडिया का बड़ा बयान, जी हाँ दोस्तों IPL का आगाज होने में अब कुछी दिन शेश हैं शुक्रवार यानी 22 मार्ज को पहला मुकाबला खेला जाएगा चन्नेई में पहले दिन RCB और CSK की टीमें आमने सामने होंगी इस बीच पांच बार की IPL चैंपियन टीम मुंबई इंडियन्स की भी तैयारी जारी है सभी खिलाडी अपनी अपनी प्राक्टिस कर रहे हैं इस बार टीम की कमान हार्दिक पांडिया के हाथ में रहने वाली है इससे पहले हार्दिक पंड्या ने रोहित को लेकर बड़ा बयान दिया है हार्दिक पंड्या ने रोहित शर्मा को लेकर कहा है कि वह मेरी मदद के लिए हमेशा मौझूद रहेंगे हार्दिक ने कहा कि इस टीम ने जो कुछ भी हासिल किया है, वह रोहिद के ही नेत्रित्व में किया है। अब मुझे बस इसे आगे लेकर जाना है। हार्दिक ने उम्मीद जताई कि रोहिद अपना हाथ मेरे कंधो पर रखेंगे। इतना ही नहीं, हार्दिक पंड्या ने आगे कहा कि रोहित शर्मा भारतिय टीम के कप्तान है, इससे मुझे मदद मिलती है। हार्दिक बोले कि पूरा करियर रोहित के नेतरित्व में खेला है और मुझे पता है, उनका हाथ हमेशा रहेगा।